ये तो एक तरह से मुसलमानों को डरा रहे हैं कि देखो अगर तुम नमाज पढ़ोगे तो तुम्हारे हाथ पैर तोड़ दिए जाएंगे। दूसरी तरफ देखो हम कांवड़ियों की टांगे भी दबाएंगे, हाथ पैर भी दबाएंगे, उन पे फूलों की बारिश भी करेंगे। बहुत ज्यादा अगर आपने नमाज पढ़ी ऑन the road, आप पाँच मिनट छह मिनट सात मिनट ज्यादा नहीं पढ़ते, तो क्या मुसलमानों ने कहा ये जो कांवड़ियों की वजह से तमाम रोड डिस्टर्ब हो रहे हैं, तमाम रोड पे आपने पूरे के पूरे पंडाल लगा रखे, भंडारे चले, क्या किसी मुसलमान ने इसके अगेंस्ट कोई वीडियो बनाई? मुसलमान कुछ भी करते हैं, अच्छा करते हैं तो भी टारगेट पे रहते हैं, चुप रहता है तो भी टारगेट पे करते हैं, हर जुर्म में मुसलमान को मुलविस कर देते हैं, मुसलमान को उठाते हैं यूएपीए लगा देते हैं, देशद्रोह का मुकदमा लगा देते हैं। मुसलमान अगर सही बात पर आकर प्रोटेस्ट करता है तो बुलडोजर बाबा का चल जाता है, उनका घर तोड़ देता है। चौदह के बाद मेरे ख्याल से पहला साल ऐसा है जहां कांवड़ियों का उत्पाद नजर आता है। कहीं ऐसा तो नहीं कि इन कांवड़ियों के बीच में भी गुंडा एलिमेंट को डाला गया हो जो उत्पाद मचा रहे हो, चौकियां फूक रहे हो, थाने फूक रहे हो। आप कांवड़ उठा रहे हैं, आप एक धर्म का काम कर रहे हैं, फिर ये अधर्मी कौन है जो कांवड़िए बन के उत्पाद मचा रहे हैं?
नमस्कार, आप देख रहे हैं News Mx, में आपके साथ राशिद कमाल, हमारे साथ AimanRizvi जी हैं, इनसे बातचीत करेंगे। जिस तरह से असदुद्दीन ओवैसी का जो बयान आया है कि एक तरफ जो है कांवड़ियों पे जो फूल बरसाया जा रहा है वो भी सही है, पुलिस के द्वारा पैर दबवाया जा रहा है वो भी सही है, लेकिन आपत्ति उन्होंने जताई है कि जो है मुसलमानों के साथ दूसरा व्यवहार क्यों किया जाता है, मुसलमानों के घर बुलडोज किए जाते हैं। इन तमाम मुद्दे बातचीत करेंगे। मैम, किससे देख रहे हैं, प्रधानमंत्री कहते हैं सबका साथ सबका विकास, लेकिन ओवैसी साहब का जो बयान आया, कहा जा रहा है कि ये नफरती बयान है, नफरत की तरह लोग देख रहे हैं तमाम।
नहीं, अगर ओवैसी साहब ये कह रहे हैं कि मुसलमान को भी इंसान समझो और मुसलमान को भी एक स्ट्रीम धारे में समझो कि मुसलमान भी भारत का नागरिक है, लेकिन ऐसा सन 2014 के बाद नहीं समझा जा रहा। अगर ओवैसी साहब ये वाला स्टेटमेंट दे रहे हैं कि जिस तरह आप कांवड़ियों पर फूल की बारिश कर रहे हैं और दूसरी तरफ आप मुसलमानों पर ज़बरदस्त तरीके से लठ बजा रहे हैं जब वो नमाज पढ़ रहे हैं, तो मतलब कौन सा वो ऐसा पैमाना है जो तय करेगा कि कौन से धर्म की एक्टिविटी पे आप लठ बजाएंगे और कौन से धर्म की एक्टिविटी पे आप फूल बरसाएंगे? तो यहाँ तो आप साबित ये कर रहे हैं कि आप मुसलमान को भारतीय नहीं मानते। अगर ओवैसी साहब ये कह रहे हैं कि अगर मुसलमानों के साथ भी कम से कम फूल ना बरसाएं आप, लेकिन कम से कम डंडे भी ना बरसाएं, कम से कम बुलडोजर बाबा का बुलडोजर भी वहां जाके ना चले, तो जहां पर भी अगर कोई मुसलमानों के पक्ष की बात करता है या हक की बात करता है तो फौरन ना मालूम वो कौन से लोग हैं जो एक एजेंडा सेट करते हैं कि नहीं ये सेकुलर बयान नहीं था, ये नफरती बयान था, ये कट्टरपंथी का बयान था। आप खुद देखिए कि मेरठ में जिस तरह एक चौकी फूकी जाती है, किसके द्वारा फूकी जाती है? कांवड़ियों के द्वारा फूकी जाती है। और सन 2014 के बाद मेरे ख्याल से पहला साल ऐसा है जहां कांवड़ियों का उत्पाद नजर आता है। ना मालूम ये कौन से वाले कांवड़िए हैं, हो सकता है ये उनमें वही कांवड़ियों का ये मिलावट करी गई हो। जैसे लोग आपको देखो उदयपुर में उत्पाद मचाया, बीजेपी के थे, कश्मीर में आतंकवादी निकल कर आए, बीजेपी के थे। कहीं ऐसा तो नहीं कि इन कांवड़ियों के बीच में भी गुंडा एलिमेंट को डाला गया हो जो उत्पाद मचा रहे हो, चौकियां फूक रहे हो, थाने फूक रहे हो और बाकायदा एक बाइक पर मुसलमान बनाकर वायरल कर ले जा रहे हो और कांवड़ियों पर थूक रहे हो, बाद में वो नॉन Muslim निकल कर आए। और आपने मेरठ में ये भी देखा कि मेरठ में एक चौकी इंचार्ज Muslim समाज से आते थे, तो इतनी नफरत इस धर्म के प्रति कि आपने उनकी चौकी पर से उनका नाम मिटाया। मतलब यानी कि आप ये दिखा रहे हैं कि आप भारत से मुसलमानों को और मुसलमान का नामो निशान मिटाने के लिए अग्रसर हैं।
नहीं, लेकिन जिस तरह से मैम गौरव भाटिया जो है उन्होंने बयान दिया है, भाजपा प्रवक्ता कह रहे हैं कि नहीं ओवैसी का जो बयान है वो सही नहीं है, वो चाहते हैं बस मुसलमानों के साथ अच्छा ही हो, हिंदुओं के साथ नहीं अच्छा हो, फूल बरसाया जा रहा है तो उनके पेट में दर्द क्यों हो रहा है?
नहीं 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 उड़द चावल तो गौरव भाटिया के पेट में ही पक रहा है मेन बात, क्योंकि इनका जो एक नरेटिव है, एक एजेंडा है, जहां पर ये दिखा रहे हैं सरकार के साथ मिलकर कि देखो हम हिंदूवादी हैं, हम हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते हैं। आज से पहले तो कांवड़ियों के साथ ऐसा नहीं हुआ, और इस बार आप देखिए कि कहाँ पर मुसलमान नहीं चाहता कि कांवड़ियों को इज्जत ना दे। आप देखिए कि जमात वाले मदनी ग्रुप पूरा का पूरा इनको कांवड़ियों को खाने खिला रहा है, इनकी खातिरदारी कर रहा है, तो कहाँ पर मुसलमान कांवड़ियों का एंटी है? आप हरियाणा की तरफ चलिए, हरियाणा में देखिए जिस तरह कल कांवड़ियों ने उत्पाद मचाया, कई कितनी बसें जलाई, कितनी गाड़ियों को फूंक डाला। आप कावड़ उठा रहे हैं, आप एक धर्म का काम कर रहे हैं, फिर ये अधर्मी कौन है जो कावड़िए बन के उत्पाद मचा रहे हैं और सरकार निकम्मी बन के खड़ी हुई है, पुलिस वाले खड़े हुए हैं। और यही कोई मुसलमान होता अगर जरा सा भी देख लेता तो आप उसके हाथ पैर तोड़ देते, आप उसके साथ खानदान को पूरा का पूरा जेल में डाल देते। लेकिन इनको मरोड़े यही है कि मुसलमान कौम जिसको इन्होंने अनाथ कर डाला, हैंडीकैप्ड बना डाला, अगर उसके फेवर में कोई भी बोलता है, चाहे वो असदुद्दीन ओवैसी हो चाहे कोई भी हो, तो उसके ऊपर कट्टरपंथी का टाइटल लगाकर उसको पूरे भारत में ये लोग वायरल करते हैं, कहते हैं देखो ये मुल्लों का फेवर कर रहे हैं और ये कांवड़ियों को ये कह रहे हैं कि नहीं कांवड़ियों के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए।
हम्म, लेकिन मैम आप जिस तरह से कह रही हैं कि पुलिस वालों के किस काम में लगाया ना, तो ये असदुद्दीन ओवैसी तो कह रहे हैं कि पुलिस वालों को कांवड़ियों के पैर दबाने के लिए लगाया गया है ना, वो अपना ड्यूटी कर रहे हैं।
हाँ, तो जाहिर सी बात है, मैं तो हमेशा ही कहती हूँ कि पुलिस वालों को जो काम सौंपा जाता है, चाहे मुसलमानों को मारने का सौंपा जाए, चाहे मुसलमानों के घरों को गिराने का सौंपा जाए, वो अपना काम सरकार के साथ मिलकर ईमानदारी से करते हैं। बेशक वो संविधान को धोखा दे रहे हैं, बेशक वो भारत की जनता को धोखा दे रहे हैं, बेशक वो भारत के संविधान को धोखा दे रहे हैं, क्योंकि जिस संविधान की वो कसम खाकर आते हैं कि वो इंसानियत का काम करेंगे, वो जुल्म के खिलाफ लड़ेंगे, और ऐसा वो नहीं करते। जहां पर वो देखते हैं मुसलमान उनको उठा कर ले जाते हैं, चौदह चौदह साल के बच्चों के वो हाथ पैर तोड़ते ये पुलिस वाले नजर आते हैं। तो ये नहीं होना चाहिए। आप बताइए, आप खुद बताइए, क्या पुलिस वालों का काम ये है कि वो जाकर उनकी टांग, कावड़ियों की टांगे दबाएं? मतलब देश में, पूरे भारत में ऐसा अपराध फ्री हो गया पूरा भारत कि पुलिस वालों के पास कोई काम नहीं। जब पुलिस वालों के पास कोई काम नहीं है तो खत्म करें इस महकमे को। सरकार का फालतू पैसा इनके ऊपर लग रहा है, यही पैसा बचा के जब भारत में इतनी शांति आ चुकी कि पुलिस की कोई जरूरत ही नहीं है और पुलिस वालों से सिर्फ कांवड़ियों की टांगे दबाई जा रही हैं, तो इस महकमे को खत्म करके उस पैसे को भारत के डेवलपमेंट पे खर्च करिए।
नहीं बस
फिर आप
लेकिन मैम जिस तरह सवाल है कि सुरक्षा भी तो जरूरी है, अगर सेवा भाव से कोई पैर दबा रहा है तो दिक्कत कहाँ है? असदुद्दीन ओवैसी हो चाहे कोई, हाँ हाँ।
नहीं नहीं नहीं, सेवा भाव, सेवा भाव की बात नहीं हुई यहाँ पे। सेवा भाव आप जिस वक्त आप बिना वर्दी के जाके पैर दबाइए, जब आप ऑन ड्यूटी ना हो, आपको किसने रोका है? लेकिन आप ड्यूटी के अंदर आप ऑन वर्दी, आप एक सिंबॉलिक पुलिस वाले बन के भारत की गरिमा को आप खराब कर रहे हैं।
तो मुसलमान भी तो शरबत पिला रहे हैं मैम, फूल बरसा रहे हैं।
नहीं नहीं आ, नहीं नहीं तो मुसल मुसलमान किसी पार्टी विशेष से नहीं है, मुसलमान कोई गवर्नमेंट जॉब में नहीं है।
हम्म
आपको पता है जब कोई गवर्नमेंट जॉब में होता है कितनी उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन होते हैं कि ये नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते, तो ये फिर ये पुलिस वाले वर्दी में कैसे जा रहे हैं? अगर आस्था का मामला है, जिस वक्त आपकी ड्यूटी खत्म हुई आप वो काम करिए, कौन रोक रहा है आपको? लेकिन ऑन ड्यूटी आप ये करके के बाद दिखा रहे हैं कि देखो पुलिस वालों के संरक्षण में ये तमाम काम हो रहे हैं, यानी तो ये तो एक तरह से मुसलमानों को डरा रहे हैं कि देखो अगर तुम नमाज पढ़ोगे तो तुम्हारे हाथ पैर तोड़ दिए जाएंगे, और दूसरी तरफ देखो हम कांवड़ियों की टांगे भी दबाएंगे, हाथ पैर भी दबाएंगे, उन पे फूलों की बारिश भी करेंगे। तो ये सिर्फ Muslim समाज को डराने के लिए, उनके अंदर दहशत पैदा करने के लिए पूरी की पूरी एक पुलिस स्टेट बनाई जा रही है।
हम्म लेकिन जब मैम जिस तरह से असदुद्दीन ओवैसी भी कह रहे हैं और आप भी इत्तेफाक रख रहे कह रही हैं कि मुसलमानों के नमाज पे पाबंदी, वही ओवैसी साहब भी कह रहे हैं कि लठ बजाए जा रहे हैं मुसलमानों पे अगर कोई नमाज दो मिनट के लिए पढ़ पढ़ ले रहा है, तो आपको क्या लग रहा है, आप क्या सोच रहे हैं इस मुद्दे पे?
नहीं, ये देखिए, अगर आ, मुसलमानों को ये लगता है कि आ, एकदम से आ, मुसलमानों के खिलाफ ये तमाम कार्रवाई हो रही है, ऐसा नहीं हो रहा। आरएसएस पूरी सत्तानवे साल से ये काम कर रही थी, किसी भी तरह भारत के मुसलमानों को एक आतंकवादी बनाकर पेश करा जाए। आप बताइए, नमाज को एक ऐसा दिखा रहे हैं कि जैसा नमाज ना हो गया, आप एटम बॉम्ब की फैक्ट्री लगा रहे हैं। अगर आपकी बच्चियां यानी Muslim समाज की बच्चियां सर कवर कर रही हैं तो ऐसा लगता है जैसे मानो आपने भारत की गरिमा को तार तार कर दिया। मतलब मुसलमानों की नमाज से प्रॉब्लम, मुसलमानों की हिजाब से प्रॉब्लम, मुसलमानों की अजान से प्रॉब्लम, मुसलमानों की मसाजिद से प्रॉब्लम, मुसलमानों के रमज़ान से प्रॉब्लम। तो यहाँ पर ये वाली बात लगती है कि ये पूरे के पूरे Muslim धर्म के पीछे पड़ गए हैं और Muslim धर्म का कोई भी बंदा या नमाज पढ़ेगा या रोज़ा रखेगा या हिजाब लगाएगा या दुपट्टा ओढ़ेगा या टोपी ओढ़ेगा या दाढ़ी रखेगा या कुर्ता पजामा पहनेगा, आप लोग उनको टारगेट करेंगे क्योंकि वो मुसलमान है। तो ये नहीं होना चाहिए। अगर आप भारत को भारत कहेंगे तो आप कहिए कि भारत भारत नहीं है, भारत में ठोकतंत्र चलता है और तानाशाही चलती है। ये वाली बात कहिए, शायद तमाम लोगों को सब्र आ जाएगा। और कहिए कि भारत में वो जमाने गए कि जब संविधान लगता था, अब यहाँ पर खलील खान फाख्ता उड़ाते हैं, यहाँ संविधान नहीं चलता, तो भारत की तमाम कम्युनिटी को सब्र आ जाएगा। अगर आप कहते हैं कि भारत संविधान से चलता है, भारत लोकतांत्रिक देश है, भारत में पांच साल बाद सरकार चुनकर आती है, तो फिर क्यों इस धारे में मुसलमानों को स्ट्रीम धारे से बाहर करा जा रहा है? मुसलमान कुछ भी करते हैं, अच्छा करते हैं तो भी टारगेट पे रहते हैं, बुरा तो खैर मुसलमान करता नहीं, चुप रहता है तो भी टारगेट पे करते हैं। हर जगह मुसलमान को मुलविस कर देते हैं, हर जुर्म में मुसलमान को मुलविस कर देते हैं, मुसलमान को उठाते हैं यूएपीए लगा देते हैं, देशद्रोह का मुकदमा लगा देते हैं। मुसलमान अगर सही बात पर आकर प्रोटेस्ट करता है तो बुलडोजर बाबा का चल जाता है, उनका घर तोड़ देता, कभी बाबा का बुलडोजर, कभी चाचा का बुलडोजर, कभी मामा का बुलडोजर, कभी जेसीबी मशीन, जिसको ये कहा जाता है कि जिहाद कंट्रोल बोर्ड। तो यानी कि आप हर तरह इस्लाम से डरावे दे दे के अस्सी परसेंट को एक करना चाहते हैं, जो कि आप नहीं कर पाएंगे।
लेकिन गौरव भाटिया मैम इसी बयान को लेकर कह रहे हैं कि आपको मस्जिद है वहाँ नमाज पढ़िए, जुमा के दिन आप सड़क जाम कर देते हैं, अब हर वक्त आप सब, सब हाँ
नहीं नहीं, आप एक बार नहीं, आप एक बार बताइए, अगर आप ऐसा करें, नमाज कितनी होती है? हार्डली बहुत ज़्यादा अगर आपने नमाज पढ़ी ऑन the road, आप पाँच मिनट छः मिनट सात मिनट ज़्यादा नहीं पढ़ते। तो क्या मुसलमानों ने कहा ये जो कांवड़ियों की वजह से तमाम रोड डिस्टर्ब हो रहे हैं, तमाम रोड पे आपने पूरे के पूरे पंडाल लगा रखे, भंडारे चले, क्या किसी मुसलमान ने इसके अगेंस्ट कोई वीडियो बनाई? कोई मुसलमान सड़कों पर उतरा? नहीं उतरा। वो आस्था का मतलब है।
सेवा दे रहे हैं मुसलमान।
नहीं तो मुसलमान तो सेवा दे रहे हैं, तो मुसलमान ने तो कभी दूसरे धर्म के खिलाफ आके नहीं कहा।
हाँ।
आप देखिए कितने लंगर होते हैं, चाहे वो मेरी सिख कम्युनिटी करे, वहाँ पर कुछ नहीं होता। तमाम जि, जितनों के जो मजहब होते हैं और एक पर्टिकुलर वक्त पर जब सड़कों को वहाँ पंडाल लगाए जाते हैं, भंडार लगाए जाते हैं, क्या मुसलमान ने कभी कुछ कहा? अगर बाई चांस कभी कभी मुसलमान पाँच मिनट के लिए, सात मिनट के लिए सड़क पर नमाज पढ़ लेता है तो फौरन के लेबर पेन होने शुरू हो जाते हैं, फौरन कहते हैं रोड जिहाद हो गया, लव जिहाद हो गया, ये जिहाद हो गया, वो जिहाद हो गया। तो इसका मतलब ये कि भारत के ये तमाम लोग जो हैं चाटुकार, जो ठोकतंत्री राजनीति करते हैं, ये कहीं ना कहीं मुस्लिम समाज से डरते हैं और उसी की दहशत फालतू में ये अस्सी परसेंट को डरा के कहते हैं देखो मूल्य आ जाएंगे, देखो मूल्य ये कर देंगे, ताकि वोट इनको मिलता रहे। और आप देखो कि अब तो इलेक्शन होना ना होना बेकार ही है, तमाम जगह ये एमपी एमएलए खरीद खरीद के, खरीदो फरोख्त करके एक ये कहिए आप गद्दारी का नाम इन्होंने चाणक्य नीति रख दिया। तो ये गलत है कि मुसलमान को आप हर जगह टारगेट नहीं कर सकते।
लेकिन मैम एमपी एमएलए की बात कर रही है तो मिथुन चक्रवर्ती कह रहे हैं कि जो है टीएमसी के तीस एमएलए उनके संपर्क में है, तो क्या लग रहा है आपको वहाँ भी सरकार जाने वाली है?
ऐसा तो नहीं हो सकता। अगर आ, ये सोच रहे हो कि Mamta Banerjee को बेवकूफ़ बना देंगे, जिस तरह शिवसेना को बेवकूफ़ बना, ऐसा नहीं होगा। वो Mamta Banerjee हैं। और मिथुन चक्रवर्ती जो आपको याद होगा लास्ट ईयर अपना आपको किंग कोबरा कह रहे थे, वो बात अलग बाद में पता चली लोगों को कि किंग कोबरा नहीं, ये पानी के सांप थे। इनकी दिखावा अलग है और इनकी करनी अलग है, क्योंकि इन पे ईडी का छापा पड़ रहा था, इसलिए बीजेपी के साथ काले कौवे कूद कूद के काएँ काएँ कर रहे थे। तो ऐसा नहीं होगा, वो Mamta Banerjee हैं और आप भी इसी इसमें, हम भी इसी में देखते हैं कि इसमें कितना दम है, कैसे बंगाल की राजनीति को वहां पर उथल पुथल मचाते हैं या Mamta Banerjee की सरकार गिराते हैं, ऐसा नहीं होगा।
ठीक, आखिरी सवाल में हम जाते जाते लेंगे, जिस तरह से सबका साथ सबका विकास प्रधानमंत्री कहते हैं, कांवड़ियों पे फूल बरसाया जा रहा है, तो आप क्या चाह रही है, आपके भी ईद के नमाज पे, बकरीद के नमाज पे फूल बरसाया जाए?
नहीं तो हमें फूलों की ज़रूरत नहीं है, हमें फूल की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमें पता है कि हमारा रिवार्ड हमें हमारा खुदा, हमारा सुप्रीम कोर्ट देगा, हमें इनसे कोई मतलब नहीं। हाँ, हम इनसे इतना चाहते हैं कि अगर हमारा धर्म है, हमारी कोई धर्म की गतिविधि चल रही है, तो खुदारा उसमें आकर आप बकवास ना करें, आप उसको आतंकवाद से मत जोड़ें, हमें नहीं चाहिए। ना हम फूल चाहते हैं, ना हम पत्थर चाहते हैं, हम ये चाहते हैं अगर भारत है तो सबका है और यहाँ पर तमाम कम्युनिटी आराम से सुकून के साथ रहें। आप अपने तीज त्यौहार बनाइए, हम अपने तीज त्यौहार बनाते हैं। हम नहीं चाहते किसी भी तरह की अराजकता हो।
तो आपको लग रहा है कि सरकार दोहरी रवैया अपना रही है क्या?
सरकार दोहरी रवैया अपना रही है। सरकार मुसलमानों का डरावा दे देकर उन लोगों को एक करना चाहती है जो एक नहीं रहे, सब खिन्न भिन्न हो गए। बीस परसेंट मुसलमानों को बर्बाद करने के चक्कर में मोदी जी ने पूरे भारत के अस्सी परसेंट लोगों को भी बर्बाद कर डाला। मुसलमान कभी स्ट्रीम धारे में था ही नहीं। आप बताइए, मुसलमान गवर्नमेंट जॉब में इतना नहीं है, मुसलमान आप ये देखें कि सरकार में नहीं, कहाँ है मुसलमान? तो वो तो पहले भी स्ट्रीम धारे से बाहर था, लेकिन अब ये चाहते हैं कि मुसलमान को बिल्कुल किनारे कर दिया जाए और जहाँ मुसलमान को देखें, और ये लोग बिल्कुल वही बर्मा वाला हाल करना चाहते हैं कि मुसलमान की शक्ल देखते ही ये आरएसएस वाले जो है उनके मॉब लिंचिंग करनी शुरू कर दें, जेनोसाइड शुरू कर दें। तो इस तरह नहीं होगा, मौत और जिंदगी खुदा के हाथ में है।
चलिए, बहुत शुक्रिया बातचीत करें।
शुक्रिया।
तो ये थी हमारे साथ अमन जी जो तमाम मुद्दे बातचीत करे थे। जिस तरह से असदुद्दीन ओवैसी का जो बयान आया है कि जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है वह केंद्र सरकार जिस तरह से दोहरी रवैया अपना रही है, मुसलमानों के साथ भेदभाव हो रहा है, जहां कांवड़ियों के ऊपर फूलों की वर्षा हो रही है, लेकिन दूसरे समुदाय के लोग जो है नमाज पढ़ने में उनको दिक्कत हो रही है। अब देखना होगा जिस तरह से प्रधानमंत्री कहते हैं कि सबका साथ सबका विकास, गौरव भाटिया का भी बयान आया है, वो कह रहे हैं कि ओवैसी साहब जो है एक तरफा सोचते हैं, बस मुसलमानों की भलाई देखते हैं। बाकी और भी खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। धन्यवाद।